Hello dear students, welcome in chemistry class. आज अपन बात करने वाले स्टूडेंट्स बॉन्ड केमिकल, जो बॉन्डिंग वाला जो चैप्टर अपना चल रहा था, चैप्टर नंबर जो 4 है केमिस्ट्री पार्ट फर्स्ट के अंदर, उसी की अपन बातें करेंगे। और इसके अंदर अपन जो आज देखने वाले हैं स्टूडेंट्स, वो एक पॉइंट है कि कुछ आप देख रहे हैं board पे मैंने लिखा हुआ एक ट्रिक बनी हुई ऑलरेडी, और इस ट्रिक के बेस पर ही अपन आगे कुछ बातें करने वाले हैं। जरा एक बार देखना, यहाँ पर आपके पास में एक नेक्स्ट पॉइंट आ रहा है, उस पॉइंट का नाम आपको देखिए क्या लिखा हुआ है। और ये पॉइंट मेरे पास में है स्टूडेंट्स, बॉन्ड पोलरिटी। ध्यान से समझ लेना स्टूडेंट्स, बॉन्ड पोलरिटी का मतलब क्या है, काफी काम आने वाला है बॉन्ड पोलरिटी। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का बेस है बॉन्ड पोलरिटी। बॉन्ड पोलरिटी को क्लियर करना अपने को कैसे भी करके, देखिए कैसे करते हैं। बॉन्ड पोलरिटी का मतलब, पोलरिटी का मतलब क्या होता है, चलो मैं इसकी जगह लिख देता हूँ एक वर्ड ब्रेक। क्या लिख देता हूँ, ब्रेक। या इसकी जगह लिख देता हूँ डीएसोसिएशन। डीएसोसिएशन का मतलब होता है, ये भी ब्रेक ही होता है, ब्रेक होना, टूटना, बॉन्ड का ब्रेक हो जाना, ये तो है बॉन्ड ब्रेक या बॉन्ड डिसन, बॉन्ड पोलरिटी। अब बॉन्ड पोलरिटी का मतलब है क्या, ये भाई इसका सीधा लिंक आपको दिमाग में आना चाहिए। बॉन्ड पोलरिटी का सीधा लिंक वही होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से। किससे होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से होता है। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है, अब ये तो बार बार बताने वाली चीज नहीं कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती क्या है। ये इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे अधिक पीरियोडिक टेबल में फ्लोरीन की होती है, 4.0 होती है। ये अपन ऑलरेडी देख चुके हैं, तो वो आप थोड़ा सा याद होना चाहिए आपको कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होता है ये परमानेंट होता है, इसमें कोई चेंज नहीं होता। जैसे हाइड्रोजन की जो होती है वो कितनी होती है, हाइड्रोजन की होती है 2.1। अब इससे जो बॉन्ड बनाएंगे उसी कितनी है, जैसे Cl bond बना रहा है तो कितनी होगी, 3.5 है, इससे कम है। ये अपने को थोड़ा सा पता होना चाहिए। ओके चलो बॉन्ड पोलरिटी की बात कर रहे हैं। बॉन्ड एनर्जी वगैरह सब अपन पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा माइंड में रखिए। बॉन्ड पोलरिटी में देखिए मैं कह रहा हूँ, मेरे पास में एक बॉन्ड है, एक मॉलिक्यूल है, एक HF है, एक HCl है, एक HBr है, और मेरे पास में स्टूडेंट एक है HI। ये मैंने चार यहाँ पर मॉलिक्यूल्स लिए हैं। अपने को निकालना है किसमें बॉन्ड पोलरिटी किसमें ज्यादा होगी, और बॉन्ड पोलरिटी का सीधा लिंक स्टूडेंट होता है आयनिक करैक्टर। किससे होता है, आयनिक बॉन्ड कौन फास्ट बनाएगा। इसका मतलब आयनिक बॉन्ड का मतलब है आयनों में टूटना, कौन ब्रेक होगा, एक पॉजिटिव आयन क्या बनाएगा, नेगेटिव आयन। कौन पॉजिटिव आयन फास्ट बनाएगा, नेगेटिव आयन फास्ट बनाएगा, ये अपने को यहाँ पर देखना है। इस वाले एटम में आप देखिए सभी के अंदर हाइड्रोजन सेम है क्या, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी स्टूडेंट 2.1 कितनी है, 2.1। फ्लोरीन कितनी है, 4.0। H की है फिक्स है, यहाँ पर वही रहेगी, ये चेंज होती जा रही है, ग्रुप में जा रहे हैं, अप डाउन जाने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिक्रीज होती है। मैंने आपको समराइज वीडियो में बताया था, ये देखना वहां पर जाकर के। 3.5 होती है इसकी लगभग, और उसकी बात करें तो अपने पास में ये 3.0 के आसपास है, ये लगभग 2.5 के आसपास आपको मिलने वाली है ऑलमोस्ट।
तो यहाँ पर देखिए तो डिफरेंस देखिए 2.1 और 4.1 का, यानी H और ये F आपके पास में, एक आपके पास में H और Cl है, ऐसे H और Cl है, और यहाँ पर H और Br है, और ये वाला आपके पास में H और I, ऐसे मैंने बॉन्ड के रूप में लिख दिया। कौन से वाला बॉन्ड इजीली ब्रेक होगा, वो ब्रेक जल्दी होगा तो वो पोलरिटी भी क्या होगी, मोर होगी, उसमें टूटने की कंडीशन भी क्या होगी, मोर। देखो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ कि HF जो होगा वो सबसे फास्ट ब्रेक हो रहा है, ऐसे ये ऑर्डर लिख दिया मैंने। ये HF bond में पोलरिटी क्या होती है, सबसे ज्यादा होती है। तो मुझे बताओ सबसे अधिक आयनिक प्रॉपर्टी किसमें हुई, आयनिक प्रॉपर्टी किसमें हुई? आयनिक प्रॉपर्टी का मतलब H plus ion और negative ion, positive negative ion बनाएंगे, किसमें फास्ट बनेंगे, HF में। किसमें बनेंगे, HF में। इसका मतलब आयनिक प्रॉपर्टी किसमें ज्यादा है, HF में। इसका मतलब हो गया आयनिक प्रॉपर्टी। और जहां पर आयनिक प्रॉपर्टी की बात आती है तो आयनिक बॉन्ड की बात आती है, तो जहां आयनिक बॉन्ड होगा वहां पर पोलरिटी भी क्या होगी, ज्यादा। इसका मतलब पोलरिटी किस पे डिपेंड करती है, आयनिक बॉन्ड के ऊपर डिपेंड करती है। अब कौन से वाले में आयनिक प्रॉपर्टी ज्यादा है, इस वाले में सबसे ज्यादा आयनिक प्रॉपर्टी पाई जाती है, यानी आयनिक करैक्टर सबसे अधिक HF में होते हैं, उससे कम HCl में, फिर HBr में, फिर HI के अंदर पाए जाते हैं। इसका मतलब है बॉन्ड पोलरिटी क्या होती है, बॉन्ड पोलरिटी एक ऐसा पॉइंट होता है जो बॉन्ड के ब्रेक होने की कंडीशन को बताती है, और साथ में ये बताती है कि कौन से वाले बॉन्ड के अंदर आयनिक करैक्टर मोर होंगे और कौन से वाले में लेस होंगे। ओके, ये तो है अपना किसका, बॉन्ड पोलरिटी के बारे में। अब मैं देखता हूँ बॉन्ड पोलरिटी जो होती है स्टूडेंट्स, एक नया वर्ड अपने पास में अभी आने वाला है, जरा उसको देखना एक बार, वो वर्ड क्या है। देखिए बॉन्ड पोलरिटी के जैसा ही एक वर्ड है जिसे बॉन्ड पोलरिटी डायरेक्टली इफेक्टेड होती है, वो आप देखिए यहाँ पर वो कौन सा है, वो आपके पास में है डाइपोल मोमेंट। क्या है, डाइपोल मोमेंट। जरा देखिए बॉन्ड पोलरिटी से जुड़ा हुआ एक वर्ड है दूसरा, डाइपोल मोमेंट। इसको नोट करते हैं म्यू से, म्यू, इसको म्यू बोलते हैं, म्यू, ठीक है, लैटिन वर्ड है। डाइपोल मोमेंट म्यू है, इसको कैलकुलेट करने का एक मैथमेटिकली फॉर्मूला है। ये क्या है फॉर्मूला, इस टाइप से Q into R या Q into D, ये वाला। अब यहां पर Q क्या है, Q जो है यहां पर है ये दो एटम, जैसे मैंने कहा H और F, इन दोनों के बीच में इंटरमोलिकुलर जो अपने पास में फोर्स है उसको नोट करता है ये। जैसे आप ना कूलाम फोर्स पढ़ते हैं फिजिक्स के अंदर, वैसे ये फोर्स है किसके बीच में, H plus और ये नेगेटिव, इन दोनों के बीच में कितना फोर्स जनरेट हो रहा है, इंटरस्टैटिक फोर्स जो है वो कितना है, ये नोट करेगा Q।
ओके, ये होगा क्यू। इसका मतलब ये डिस्टेंस को नोट कर रहा है यहाँ पर। ये आपके पास में है डिस्टेंस, दो एटम के बीच में कितनी डिस्टेंस यानी बॉन्ड लेंथ की बात कर रहा है, कितनी बॉन्ड लेंथ है इसकी बात कौन कर रहा है, डी, या जिसको नोट करते हैं आर से भी नोट कर सकते हैं, रेडियस से भी नोट कर सकते हैं, दोनों ही बातें। तो क्यू जो होता है मोस्टली इस पर डिपेंड करता है। अगर बात करें क्यू जो होता है ये इसकी एक यूनिट होती है जिसको बोलते हैं डिबाई। क्या बोलते हैं? डिबाई, और इसको नोट करते हैं कैपिटल डी से। कैपिटल डी इसका होता है। जैसे मैंने लिख दिया 2D, इसका मतलब 2 डिबाई क्या हो गया इसका, डायपोल मोमेंट निकालने की एक यूनिट हो गई। ध्यान रखना है कि डायपोल मोमेंट की यूनिट क्या होती है, डी, डिबाई होती है। ओके, डिबाई। अब इसकी अलग अलग अपने पास में वैल्यूज होती है। अगर मैं बात करूं चार्ज की, अगर बात करता हूं तो मैंने कहा कि वो चार्ज है वो 10 की पावर 10 सेंटीमीटर है, और ये वाला डिस्टेंस अगर है 10 की पावर -8 है सेंटीमीटर है, तो ये मुझे मेरे पास में हो गया 10 की पावर -18 सेंटीमीटर जो अपने पास में यहाँ पर आ रहा है। क्या आ रहा है ये कुलाम सेंटीमीटर जो आपके पास में आएगा, ये वाला जो होगा इस 10 की पावर 80 सेंटीमीटर को अपन क्या बोलेंगे, एक डिबाई। क्या बोलेंगे, एक डिबाई की इक्वल इसको मानते हैं। इसका मतलब क्या हो गया, जो वैल्यू 10 की पावर -18 होती है ये एक डिबाई के इक्वल होती है, और एक डिबाई में इतना अपने को डिस्टेंस या चार्ज होता है, सेपरेशन इतना यहाँ पर पाया जाता है। तो मैं बात कर रहा हूँ इस मामले में डायपोल मोमेंट के बेस पर सबसे अधिक डायपोल मोमेंट है कहाँ। देखो एग्जाम्पल वापस लीजिए आप, एग्जाम्पल मेरे पास में वही है, HF है, HCl है, HBr है, HBr और HI। इसमें अपने को देखना है किस वाले में डायपोल मोमेंट सबसे ज्यादा होगा। इसके लिए अपने एक वर्ड अभी था उसको रिवर्स करके जाइए, क्या है, bond polarity. Bond polarity, और bond polarity student अपन ने देखा था सबसे अधिक बॉन्ड पोलरिटी किसमें थी, HF के अंदर थी। किसमें थी, HF में। तो डायपोल मोमेंट भी किसमें ज्यादा होगा, HF के अंदर है डायपोल मोमेंट भी सबसे ज्यादा होगा। इसका मतलब है इसमें H और F जो होते हैं उनकी डिस्टेंस ऐसे मिलेगी, अगर H यहाँ पर कांस्टेंट है तो ये ऐसे मिलेंगे, ये इसके नजदीक आता जाएगा, ये H है, ये वाला फिर Br हो गया, ये H है और ये I है। इसका मतलब सबसे अधिक इस वाले में कौन से करेक्टर मिलेंगे, आयनिक करेक्टर। कौन से मिलेंगे, आयनिक करेक्टर यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो सबसे अधिक कोवलेंट करेक्टर किसमें मिलेंगे, सबसे अधिक कोवलेंट करेक्टर जो है वो किसमें मिलेंगे, HI के अंदर मिलने वाले। इसका मतलब हो गया आयनिक जिसमें करेक्टर ज्यादा होते हैं उसको कैलकुलेट करने के लिए किसको यूज करते हैं, डायपोल मोमेंट को यूज किया जाता है। किसी भी बॉन्ड में कितने आयनिक करेक्टर हैं और कितने कोवलेंट करेक्टर हैं ये डिसाइड करने में किसका योगदान होता है, डायपोल मोमेंट का योगदान होता है। तो डायपोल मोमेंट जो होता है वो मोस्टली आयनिक करेक्टर को ही नोट करता है। समझ गए बातें। तो आयनिक करेक्टर नेसेसरी कंडीशन है। डायपोल मोमेंट का थोड़ा सा अपने को फॉर्मूला याद रखना है, इसकी डेफिनेशन है, ये काफी जगह अपने काम आने वाला है, थोड़ा सा इसको ध्यान रखेंगे। बाकी इसके बारे में और भी अपन विस्तार से आगे बातें करेंगे। Okay, thank you so much.